जय हिंद, स्वागत है आप सबके अपने YouTube channel Ranker study centre में। तो दोस्तों मैं हूं प्रदीप। तो nischit samakalan यानी definite integration बहुत ही कम समय में अभी आपको ख़त्म कर देने वाले हैं। बेहतरीन trick भी आपको सिखाने वाले हैं, यानी दस से बारह मिनट बैठकर आराम से इस वीडियो को देख लीजिए, ये चैप्टर nischit samakalan खत्म हो जाएगा। देखिए अगर इस प्रकार का यहाँ पे दिया जाए, ये ए रहे, यहाँ पे बी रहे, यहाँ पे कोई एक फलन, यहाँ पे एफ एक्स, यहाँ पे dx दिया जाए। अगर कोई आपसे पूछे कि ये नीचवा जो है ए को हम क्या बोलेंगे, ये ऊपर जो है इसे हम लोग क्या बोलेंगे, ये जो है इसे हम लोग क्या बोलेंगे, तो आप क्या बताइएगा। देखिए ये जो नीचे है ना, तो कहिएगा नीचे है तो निम्न सीमा है, ऊपर है तो ऊंचे सीमा है। यानी इसे हम लोग ए को कहेंगे निम्न सीमा। निम्न सीमा क्यों? क्योंकि नीचे है तो याद रखिएगा नीचे है तो यानी निम्न सीमा है। इसे इंग्लिश में हम लोग बोलेंगे लोअर लोअर लिमिट। अब ऊपर है तो इसको कहिएगा ऊंचे ऊंचे सीमा। बिल्कुल यह बात आपको बुझा गया। इंग्लिश में कहेंगे अपर लिमिट। बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया। नीचे है तो निम्न, ऊपर है तो ऊंचे, ठीक है। ये जो एफ एक्स है ना, इसे हम लोग कहेंगे फंक्शन, यानी फंक्शन को हिंदी में हम लोग कहते हैं कि फलन। अब बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा। ये जो चिन्ह है ना, तो ये सांप जैसा ऐसा चिन्ह है ना, तो सांप ऐसा चिन्ह है तो सांप ऐसा ही ना रहता है। ये सांप जैसा चिन्ह है तो सांप से याद रखिएगा कि सौ से ही लिखाता है सांप, और सौ से ही होता है समाकलन, तो ये समाकलन का चिन्ह है। बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा। लेकिन इसे पढ़ेंगे क्या, कैसे, ए से बी है, इसे पढ़ेंगे कैसे? तो देखिए पढ़ने के लिए तमाम तरीके से पढ़ा जाता है। जैसे कि देखिए एक प्रकार के ये पढ़ा जाता है कि ए टू बी, यानी A to B, A to B भी पढ़ा जाता है। फिर एक तरीका से ऐसे पढ़ा जाता है कि लिमिट ए से लिमिट बी तक, लिमिट ए से लिमिट बी तक। फिर एक तरह से ऐसे पढ़ा जाता है ए से बी, इसका लिमिट दिया गया है, ठीक है। कई तरीका से पढ़ा जाता है, आप किसी भी तरह पढ़ सकते हैं। ऐसे पढ़िएगा कि लिमिट ए से लिमिट बी तक इसका सीमा दिया गया है, ठीक है। यानी लिमिट ए से लिमिट बी तक ये है। चलिए ये सब बात आपको बुझा गया होगा, ठीक है। तो देखिए जब इस तरह कोई भी फलन रहेगा तो उसका integration, उसका समाकलन कैसे कीजिएगा, तो देखिए ये यहाँ पे आइए, जैसे कि देखिए ये एफ यहाँ पे लिखिएगा और यहाँ पे ऐसे लिखिएगा एक्स, यानी यहाँ पे छोटका एफ है, यहाँ पे बड़का एफ है, यहाँ पे इस फलन को यहाँ पे integration और समाकलन आप कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको यहाँ पे ऐसे लिख दीजिएगा। लिखने के बाद यानी जो भी यहाँ पे फलन दिया जाएगा, जो भी यहाँ पे मान रहेगा, उसका आप समाकलन करके और यहाँ पे ऐसे इसको ब्रैकेट ऐसे दीजिएगा, ऐसे ब्रैकेट में इसको बंद कीजिएगा। ये लिमिट ए से बी है ना, ए से बी है ना, तो जैसे रहेगा जो भी मान रहेगा उसको यहाँ पे ए से बी यहाँ पे लिख दीजिएगा। लिख दिए, यानी ऐसे आपको लिख देना है। और फिर ये ऊपर वाला मान जो भी दिया जाएगा एफ के स्थान पर रखिएगा, यानी एक्स के स्थान पर रखिएगा। एफ एक्स का जो मान है ना तो एक्स के स्थान पर रखिएगा, फिर माइनस का चिन्ह दीजिएगा, फिर नीचे वाला मान एक्स के स्थान पे, एक्स के स्थान पे आपको रखना है। ध्यान दीजिएगा ये इस बात पे कि एक्स के स्थान पे ही रखना है। तो यहाँ पे एफ जो है ना, तो देखिए एफ को यहाँ पे देखिए एफ को यानी एफ है, एक्स है ना, तो ऊपर वाला बी का मान एक्स के स्थान पे यहाँ पे रखिएगा, रख दिए। फिर यहाँ पे दीजिएगा माइनस का चिन्ह, यहाँ पे देखिए ये एफ हो जाएगा, एक्स के स्थान पे ये नीचे वाला मान यहाँ पे ऐसे रखिएगा। बात नहीं बुझाया क्या, यानी एक्स के स्थान पे पहले ऊपर वाला मान रखिएगा और फिर एक्स के स्थान पे नीचे वाला मान ऐसे रखिएगा, यही इसका फॉर्मेट हो जाएगा। इसी तरह आप इस तरह क्वेश्चन रहेगा, लिमिट ए से लिमिट बी, यानी nischit samakalan के कोई भी रहेगा क्वेश्चन, तो इसका और ये इसका आप समाकलन कीजिएगा, करके यहाँ पे लिख दीजिएगा। और जो भी इसका लिमिट रहेगा जैसे रहेगा वैसे आपको लिख देना है। फिर ऊपर वाला लिमिट एक्स के स्थान पर रखिएगा, फिर माइनस का चिन्ह यहाँ पे दीजिएगा, और देने के बाद और फिर नीचे वाला मान को एक्स के स्थान पर रखिएगा, और बस यही क्या हो जाएगा, यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए ये ए से यहाँ पे बी हो, ई के पावर यहाँ पे एक्स हो और यहाँ पे डी एक्स हो, इसका आंसर आप बताइए। तो देखिए हम क्या बोले हैं, यहाँ पे जो भी फलन रहेगा, फंक्शन रहेगा, इसका आपको आ, समाकलन आपको करना है, ठीक है। तो ई के पावर एक्स का ई के पावर एक्स से होता है, तो ई के पावर एक्स यहाँ पे हम लोग लिख दिए। यहाँ पे दीजिएगा ऐसे ब्रैकेट बंद, जॉन लिमिट रहेगा ए से लिमिट बी तक है ना, तो यहाँ पे लिखिएगा ए, यहाँ पे लिखिएगा बी। एक्स के स्थान पे, एक्स के स्थान पर ऊपर वाला मान, तो एक्स के स्थान पे ये ऊपर वाला मान क्या है, बी है, तो यहाँ पे रखिए बी। फिर यहाँ पे दीजिएगा माइनस का चिन्ह, फिर नीचे वाला मान एक्स के स्थान पे यही क्या हो जाएगा, रख दिए, तो यही क्या हो गया, यही इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। डायरेक्ट बनाने का trick भी आपको सिखाएंगे, वीडियो में बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए ये मेथड आपको बुझा गया ना, तो कैसे, यानी मेथड ही आपको बुझा गया ना कि कैसे इसका यानी definite integration nischit samakalan आ जाए, यानी nischit samakalan के कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो कैसे फॉर्मेट काम करता है, कैसे बनाते हैं। तो चलिए इसे हम मिटकाते हैं और यहाँ पे पांच छह गो और यहाँ पे एग्जाम्पल देते हैं, तब आपके दिमाग में ये इस सभी सेट हो जाएगा। देखिए आइए दूसरा का नंबर यहाँ पे एग्जाम्पल ले लीजिए। अगर यहाँ पे लिमिट ए हो, यहाँ पे लिमिट बी हो, एक्स के पावर यहाँ पे मान लीजिए कि दो हो और यहाँ पे डी एक्स हो, इसको यानी इसे आप कैसे बनाइएगा, तो देखिए x के पावर दो का पहले integration, यानी देखिए ये सूत्र आप जानते हैं ना कि x के पावर n हो dx हो, तो इसका सूत्र क्या होता है, x में एगो जोड़ देते हैं और उसी से नीचे हम लोग भाग दे देते हैं, यही ना होता है सूत्र। तो कहिएगा कि हाँ यही होता है। तो देखिए इसी तरह यहाँ पे है ना, x के पावर n है तो x के पावर यहाँ पे n का मान ये है, ये दो है, तो x यहाँ पे x लिखिएगा। और इसमें देखिए एगो जोड़ देना है तो दो में एगो जोड़िएगा तो ये तीन हो जाएगा, तो यहाँ पे तीन लिख दीजिए और नीचे बटा का चिन्ह यानी भाग का चिन्ह, n plus one, तो n का मान दो, दो गो एगो जुड़ेगा तो ये तीन गो हो जाएगा, यानी इसका integration, इसका समाकलन हो गया। अब ऐसे दीजिएगा ब्रैकेट का बंद, जो भी रहेगा यहाँ पे लिमिट, लिमिट ए से लिमिट बी है तो यहाँ पे उसी तरह जैसे है वैसे ही आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब x के स्थान पे पहले ऊपर वाला मान और तब नीचे वाला मान, पहले ऊपर वाला मान तब नीचे वाला मान यहाँ पे, तो x के स्थान पे पहले ऊपर वाला मान b है तो x के स्थान पे रखिएगा, तो x के स्थान पे यहाँ रखिए रखिएगा तो यहाँ पे b हो जाएगा, b के पावर कितना है तीन है तो यहाँ पे तीन हो जाएगा, और नीचे कितना है तीन, तो यहाँ पे तीन ऐसे रहने दीजिए। फिर यहाँ पे दीजिएगा माइनस का चिन्ह, यही ना बात बोले हैं हम आपको, माइनस का चिन्ह दे दिए। फिर यहाँ पे नीचे वाला मान x के स्थान पे रखिएगा, तो x के स्थान पे नीचे वाला मान यानी a का मान x का स्थान पर रखिएगा तो एक के पावर तीन हो जाएगा, एक के पावर यहाँ पे आ तीन हो गया, नीचे यानी बट्टा, फिर नीचे तीन है यहाँ पे तो ऐसे तीन रख दीजिएगा। तीन और तीन का एल सी एम लीजिएगा तो ये तीन हो जाएगा, ये तीन तीन कट गया, बचा एक, एक में बी के पावर तीन से गुना कीजिएगा तो उतना ही हो जाएगा, तो ये बी के पावर तीन हो गया। ये माइनस का चिन्ह है तो यहाँ पे दीजिएगा माइनस का चिन्ह, तीन तीन कट गया, एक में एक के पावर तीन से गुना कीजिएगा तो एक के हो जाएगा, तो एक के पावर ये तीन हो जाएगा। यही क्या होगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ये बात आपको बुझाया कि नहीं, अब बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा। चलिए और यहाँ पे एक दो और एग्जाम्पल आपको लेते हैं, पूरा क्लीन हो जाएगा, ठीक है। बस इस चैनल के साथ आप जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बेहतरीन बेहतरीन अभी आपको trick सिखाने वाले हैं। देखिए अगर यहाँ पे इस प्रकार का क्वेश्चन रहे, अगर एक रहे यहाँ पे तीन रहे, एक्स के पावर तीन डी एक्स रहे, तब इसको आप कैसे बनाइएगा, तो वही सूत्र है, x के पावर तीन है तो इसमें एगो x के पावर n plus one होता है, उसी से नीचे हम लोग भाग दे देते हैं ना, तो x के पावर तीन में एगो जुड़ेगा तो ये चार गो हो जाएगा। चार से नीचे करना क्या है कि चार से नीचे भी भाग दे देना है।
लिमिट एक्स लिमिट ए से लिमिट तीन है, या लिमिट एक्स ए से यानी लिमिट एक से लिमिट तीन है, जैसे है वैसे यहाँ पे लिख दीजिएगा। अब इसमें कोनो चेंज नहीं करना है, कर दिए। फिर ऊपर वाला मान एक्स के स्थान पर रखिएगा तो तीन के पावर चार हो जाएगा, अब भाग है यहाँ पे नीचे चार हो जाएगा, माइनस का चिन्ह। अब नीचे वाला मान एक एक्स के स्थान पे तो एक के पावर फोर, अब भागा यहाँ पे चार हो जाएगा। अब देखिए तीन के पावर चार का मतलब होता है ना, तीन को चार बार ऐसे आप गुना कीजिएगा तो तीन तिहाई कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तीन तिहाई कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। और नौ में नौ से गुना कीजिएगा तो नौ नवा कितना हो जाएगा, इक्यासी हो जाएगा। तो तीन के पावर चार को यहाँ पे हल कीजिएगा तो इक्यासी बटा यहाँ पे चार हो जाएगा। माइनस का चिन्ह है तो यहाँ पे दीजिएगा माइनस का चिन्ह। एक के पावर चार का मतलब क्या होता है, एक को चार बार ऐसे गुना कीजिएगा तो एक एक का एक, एक का एक, एक का एक, यानी एक के एक बटा यहाँ पे चार हो जाएगा। चार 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 का एल सी एम लीजिएगा तो चार हो जाएगा, चार चार कट गया एक में, इक्यासी से गुना कीजिएगा तो इक्यासी हो जाएगा, चार चार कट गया एक हो जाएगा, ठीक है। इक्यासी में से एक घटाएगा तो अस्सी हो जाएगा, अस्सी बटा चार हो जाएगा, ये कट जाएगा तो चार दूना कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यानी इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसका आंसर, इस क्वेश्चन का आंसर बीस हो जाएगा। बिल्कुल ये बात आपको बुझाया कि नहीं, अब बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा। चलिए एक दो और एग्जाम्पल आपको दें, जैसे कि देखिए अब आपको trick सिखा देते हैं कैसे आप trick से बनाइएगा, आपको सिखाते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ मिटका दे क्या, यहाँ पे देखिए इससे सबको यहाँ पे मिटका देते हैं और trick आपको सिखाते हैं। देखिए कैसे आप बनाइएगा। यहाँ पे क्वेश्चंस था, यहाँ पे देखिए इसी क्वेश्चंस पे आपको trick सिखाते हैं। देखिए जब भी यहाँ पे जो भी क्वेश्चंस रहे इस प्रकार से आपको मिल जाए nischit samakalan का, तो कैसे आप बनाइएगा। देखिए यहाँ पे ऊपर जो भी लिमिट रहेगा पहले उस लिमिट को यहाँ पे लिख लीजिएगा, पहले ऊपर वाला लिमिट को यहाँ पे लिखिएगा, फिर नीचे वाला लिमिट को यहाँ पे ऐसे आप लिख लीजिएगा। लिख लिए। अब यहाँ पे x के पावर तीन है ना, तो इसमें एक गो जोड़ दीजिएगा, एक गो बढ़िएगा तो कितना, तीन गो है, एक गो बढ़ जाएगा, नहीं तीन में एक गो जोड़िएगा तो चार गो हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखिएगा चार, लिख लिए। फिर यहाँ पे जो चार लिखे हैं तो यहाँ पे भी लिखिएगा चार, फिर इसके नीचे भी यहाँ पे लिखिएगा चार, यहाँ पे दे दीजिएगा माइनस का चिन्ह। तो तीन के पावर चार का अभी यहाँ पे हल किया है तो कितना आया था, इक्यासी आया था। एक के पावर चार का मतलब क्या होता है, एक होता है, नीचे चार। इक्यासी में से एक घटेगा तो अस्सी, अस्सी बटा चार यानी क्या हो जाएगा, यानी बीस इसका आंसर हो जाएगा। बात बुझाया कि नहीं, बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया, ठीक है। कैसे आपको सटाक देना बना, नहीं तो बनाइएगा मेथड से तो ऐसे आपको बनाना पड़ेगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में जब भी आपको ऐसे क्वेश्चंस मिलेगा, पूछा ही जाता है हर साल एक दो पूछा ही जाता है। जैसे कि देखिए अगर लिमिट यहाँ पे ए रहे, यहाँ पे बी रहे, ए के पावर पाँच रहे और डी एक्स रहे, तब इसको आप कैसे बनाइएगा।
यहाँ पे जो भी लिमिट रहेगा उसको पहले ऊपर वाला का लिखिए, ऊपर वाला को यहाँ पे लिखिएगा, फिर यहाँ पे नीचे वाला का लिखिएगा, ठीक है। यानी ऊपर वाला जो भी रहेगा, यानी ऊपर वाला का, यानी ऊपर वाले पहले लिखिएगा, फिर नीचे वाला यहाँ पे पहले बाद में लिखिएगा। लिख लिए, एक्स जो भी रहेगा इसमें एक गो बढ़ जाएगा, तो पाँच गो है तो ये छः गो हो जाएगा, ये भी छः गो हो जाएगा, दोनों ठिया छः छः लिखिएगा, नीचे भी छः से भाग दे दीजिएगा और यहाँ माइनस का चिन्ह दे दीजिएगा, यही क्या हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल बात आपको समझ में आ गया होगा। आराम से इस प्रकार के क्वेश्चंस को अब आप बना लीजिएगा। एक क्वेश्चंस का और आप आंसर दे दीजिए, ठीक है। देखिए अगर यहाँ पे हम ले लेते हैं, जैसे कि देखिए जीरो से यहाँ पे पाई बटा यहाँ पे हम छः ले लेते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं कि sec square x d x रहे। तो देखिए सबसे पहले इसका आपको integration करना है, तो इसका क्या होता है टेन एक्स होता है, सेक स्क्वायर एक्स का टेन एक्स ना होता है, हाँ टेन एक्स होता है, तो ये टेन एक्स हो जाएगा सबसे पहले। अब यानी जब हो गया तो फटाक देना ब्रैकेट बंद करके जो भी लिमिट है जीरो से पाई बटा छः है तो पाई बटा यहाँ पे छः लिख लीजिएगा। एक्स के स्थान पे पहले ऊपर वाला मान को, तो पाई बटा यहाँ पे छः हो जाएगा, यहाँ पे माइनस का चिन्ह, फिर एक्स के स्थान पे हम नीचे वाला तो टेन एक्स के स्थान पे जीरो रखिएगा, तो यहाँ पे जीरो रख लीजिए। पाई का मान एक सौ अस्सी डिग्री होता है, छः से भाग दीजिएगा तो छत्तीस या अठारह हो जाएगा, यानी तीस डिग्री हो जाएगा। यानी ये पाई बटा छः को हल हम लोग किए तो क्या हो गया, यहाँ पे तीस डिग्री हो गया, यहाँ पे माइनस का चिन्ह। तो यहाँ पे देखिए टेन जीरो का मान कितना होता है, जीरो होता है, जो ये जीरो हो गया तो ये सब खत्म हो जाएगा। अब टेन तीस डिग्री का मान कितना होता है, एक बटा रूट तीन होता है, यही क्या हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। बिल्कुल ये बात आपको बुझा गया होगा। कहिए कि भैया अब आप बोले थे कि पहले यहाँ पे पाई बटा छः लिखिएगा, तो देखिए यहाँ पर भी वह काम करेगा इसका, जैसे कि त्रिकोणमितीय मान आ गया तो उसका पहले आप integration कर लीजिएगा, तो आप पहले ऊपर वाला मान एक्स का स्थान पे, फिर माइनस का चिन्ह, फिर नीचे वाला। अगर इस प्रकार का जो भी आपको मिलेगा, यहाँ पे दो भी रहे, यहाँ पे पाँच भी रहे, या चलिए यहाँ पे दो पाँच ले लीजिए, यहाँ पे जो भी रहे, ठीक है, और यहाँ पे कुछ भी मान रहे, एक्स के पावर सात रहे, आठ रहे, तो यहाँ पे सबसे पहले ऊपर वाला मान, फिर यहाँ पे नीचे वाला मान, यहाँ पे जो भी रहेगा उसमें एक को जोड़ दीजिएगा, और यहाँ पर भी वही मान, यहाँ पे जो लिखिएगा वह यहाँ पर भी लिखिएगा, नीचे भी वही मान यहाँ पे लिखिएगा, यहाँ पे माइनस का चिन्ह दे दीजिएगा। अब इसको हल कर लीजिएगा, आंसर अब भेटा जाएगा। बात आपको बुझाया कि नहीं? अब बिल्कुल आपको दोनों तरीका बतला दिया, यानी शॉर्ट से आराम से, शॉर्ट यहाँ पे तरीका से आराम से जल्द ही बना लीजिएगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आपको मिलेगा। तो अगर यहाँ पे अगर मेथड से बनाना चाहते हैं तो मेथड भी आपको सिखा दिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए।